अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, cartoon में luggage को ले जाने को लेकर के इस टाइम पर बहस छिड़ी हुई है। कोई बोल रहा है कि आप cartoon में luggage ले जा सकते हैं और कोई बोल रहा है कि आप cartoon में luggage नहीं ले जा सकते हैं, और कोई बोल रहा है कि सिर्फ गल्फ़ एयरलाइन जो है उसमें आप cartoon में luggage नहीं ले जा सकते हैं, बाकी के एयरलाइन में ले जा सकते हैं। देखिए, कुछ ना कुछ तो हुआ है तभी इतनी बहस छिड़ी हुई है, ठीक है। कुछ ना कुछ तो हुआ है, कोई ना कोई दिक्कत तो आई है cartoon को लेकर के, तभी इतनी बहस छिड़ी हुई है। लेकिन आज की वीडियो अगर आप पूरी देखते हैं तो मैं इस बात की गारंटी लेता हूं कि आप cartoon में luggage ले जा सकेंगे और आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। इसीलिए आप देखते रहिए वीडियो को एंड तक, और अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो फिर चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि थोड़ा हौसला बढ़ सके, ठीक है। और सब्सक्राइब करने के बाद उस बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि अगली वीडियो जब मेरी आए तो फिर आपको पता चल जाए। तो सबसे पहला सवाल यह है कि cartoon में luggage ले जा सकते हैं या नहीं ले जा सकते हैं। तो जवाब ये है कि आप cartoon में luggage ले जा सकते हैं। लेकिन रुको ज़रा, cartoon में luggage ले जाने के कुछ फैक्ट हैं, जो कुछ रूल हैं, आपको वो फॉलो करने होंगे। नहीं तो अगर आप ये रूल फॉलो नहीं करते हैं तो फिर आपका सामान एयरपोर्ट के ऊपर खुलवा दिया जाएगा। इसमें सबसे पहले नंबर पर यह आता है कि आपके cartoon का जो साइज़ है वो ओवर साइज़ नहीं होना चाहिए। अब बात आती है कि आखिर साइज़ होना कितना चाहिए। तो साइज़ आपके सामने एक फ़ोटो दिख रही है, इसमें बैग के तीन एरिया दिखाए गए हैं ना। तो इसी तरह से आप cartoon के तीन एरिया रख लीजिए, एक ये एरिया, एक ये और ये एक ये। तीन एरिया मिलाकर पाँच फुट दो इंच यानी कि बासठ इंच से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर ये बासठ इंच से ज़्यादा है तो फिर आपका cartoon एक्सेप्टेबल नहीं होगा और वापस कर दिया जाएगा या फिर खुलवा दिया जाएगा, luggage luggage नहीं लिया जाएगा। सबसे पहला ये हुआ। नंबर दो पर है कि आपके जो cartoon का सरफेस है, ये चीज़ ये फ्लैट होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप मार रस्सी बांध बांध के उसको गोल कर दिया है तकिया की तरह एकदम, ऐसा नहीं करना। अगर आप गोल कर देते हैं तो एयरलाइन में जो रैक बनी होती है सामान रखने के लिए, तो इसके ऊपर दूसरा सामान नहीं रखा जा सकता है। अगर रखेंगे तो गिर जाएगा, इसलिए आप गोल नहीं कर सकते इसको। तो ये चीज़ आपको देख ध्यान देनी है कि आपको मार उसको ठीक से बांध के एकदम गोल नहीं करना है, उसको फ्लैट चारों तरफ से फ्लैट रखना है, एकदम cartoon की शक्ल में दिखे। दूसरी दूसरी चीज़ ये हो गई। तीसरी चीज़ ये है कि आपको उसके ऊपर कोई रस्सी वस्सी नहीं बांधनी है। रस्सी बांधने के तो ज़रूरी है कि वो गोल ही हो जाएगा, रस्सी बिल्कुल नहीं बांधना है आपको। तीसरी चीज़ ये है कि आपको उसके ऊपर कोई चादर नहीं लपेटनी है, ठीक है। कोई ऐसा नहीं है कि चादर लपेट दे ताकि cartoon फटे तो चादर में सामान रह जाए, ऐसा नहीं है। cartoon के ऊपर आपको चादर नहीं लपेटनी है। चौथी चीज़ ये है कि आपको कम्बल भी नहीं लपेटना है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हैं cartoon के साथ में आपको नहीं करना है। अगर आप इस तरह से नहीं करते हैं, आप एकदम फ्लैट लेके जाते हैं और आपका साइज भी एकदम ठीक ठाक है और आपने ये जो रैपिंग कीस होती है यहाँ पर रैपिंग प्लास्टिक पॉलीथीन की, इसको आप रैप करके ठीक से लेके जाते हैं या फिर एयरपोर्ट पर ही रैप करवाते हैं, तो फिर आराम से आप ले जा सकेंगे cartoon में luggage, आपको कोई परेशानी नहीं होगी, ठीक है। आप बिल्कुल इस बात की टेंशन न लीजिए कि cartoon में luggage नहीं ले जा सकते।
तो अब काफ़ी सारे लोगों का ये सवाल है कि आखिर लगेज को कितने पीस में डिवाइड किया जाए, यानी कि आप दो बैग लेके जाएं या फिर एक ही लेके जाएं। तो ये डिपेंड करता है सबसे पहले तो टिकट के ऊपर, ठीक है। टिकट के ऊपर लिखा होता है टू पीस, लेकिन अगर मान लेते हैं कि टिकट के ऊपर नहीं लिखा है कि कितने पीस ले जाना है, तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आपको बैगेज कैसे तैयार करना है। देखिए, अगर आपका बैगेज जो है उसमें टिकट में तीस किलो लिखा हुआ है, यानी तीस किलो से ऊपर आप नहीं ले जा सकते हैं लगेज में, तो फिर आपका जो बैग होगा वो एक होगा, चाहे वो cartoon हो चाहे बैग हो, वो एक होगा। और एक हैंड बैग वो अलग है, हैंड बैग को तो हम गिनते ही नहीं है अभी, एक बैग होगा। लेकिन अगर तीस किलो से ऊपर है, मान के लिए पैंतीस या चालीस किलो का है, तो फिर आपको दो बैग, दो पीस पैक करना होगा, दो बैग, ठीक है। तीस किलो के अंदर अंदर है या तीस किलो तक है तो एक बैग, अगर तीस किलो के ऊपर है तो फिर दो बैग पैक करने होंगे। ये एक आसान सा समझने का ज़रिया है। लेकिन वैसे अगर आपको नहीं यकीन आता है हमारी बात के ऊपर, तो फिर आप जहाँ टिकट कराते हैं उससे पूछ लीजिएगा, वो बता देगा, या फिर एयरलाइन की जो वेबसाइट है उसके ऊपर भी जाके आप चेक कर सकते हैं। हालांकि मैं सब कुछ चेक करके ही बैठा हूँ तभी आप लोगों को वीडियो में बता रहा हूँ, ठीक। और दूसरी चीज़ जो हैंड बैग है तो वो तो सात किलो का ज़्यादातर एयरलाइन अलाउ करती है, लेकिन आप उसे आठ किलो का या नौ किलो का कर सकते हैं। आखिर सात ही किलो का क्यों होता है ये भी मैं आप लोगों को बता दूं, ये भी एक फैक्ट है। देखिए, जो रैक होती है हैंड बैग रखने की वो सर के ऊपर होती है वहाँ, ठीक है, सर के ऊपर एयरलाइन में होती है। इन केस अगर दरवाज़ा खुला रह जाता है, उसका जो ढक्कन है वो खुला है और बैग सर के ऊपर गिरता है, तो अगर ज़्यादा <laughs> वजन का होगा तो ज़्यादा तेज़ चोट लगेगी, इसीलिए उसको सात किलो से ज़्यादा नहीं रखा जाता है, ठीक, ये एक फैक्ट है। और अब हम बात कर लेते हैं mobile phone, laptop, power bank को लेकर के कि आखिर ये कैसे ले जाया जाए। दोस्तों, इसमें मैं अपनी राय बताऊंगा आप लोगों को, जहां जितना मैंने सीखा है वो आप लोगों को बताना चाहूँगा कि मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप जहां तक हो सके आप अपने हैंड बैग में रखिए। देखिए, जो इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली, काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हैं, ठीक है, दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये से नीचे कोई सामान नहीं है। तो अगर आप इसे लगेज में डालते हैं और बाई चांस आपका लगेज नहीं मिलता है, चोरी हो जाता है, क्योंकि कोई बड़ी बात नहीं है चोरी हो जाना, अगर चोरी हो जाता है तो ये महंगी चीज़ आपकी निकल जाएंगी, ठीक। तो जितने इलेक्ट्रॉनिक्स हैं आपके पास, चाहे वो मोबाइल हो, चाहे वो लैपटॉप हो, चाहे वो पावर बैंक हो, आपको अपने बैगेज में रखना है। और जो मना किया गया है, जो रिस्ट्रिक्शन है, जो नहीं ले जाना है आपको, तो जो लिथियम आयन बैटरी होती है ना, उसके लिए मना किया गया है। लेकिन जो पावर बैंक और मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप है, ये एक ज़िंदगी का हिस्सा बन गया है। तो अब एयरलाइन कहाँ तक ये जो लिथियम आयन बैटरी है इनको मना करेंगी। अब हर मोबाइल में तो बैटरी है, इसीलिए आप मोबाइल फ़ोन ले जा सकते हैं, लैपटॉप ले जा सकते हैं, पावर बैंक ले जा सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे ये सारी चीज़ें हैंड बैग में होना चाहिए, ठीक, हैंड बैग में होना चाहिए। अब पॉली ये जो लिथियम आयन बैटरी होती है ये कुछ चीज़ों में और होती है, जैसे कि वो जो सेल्फ बैलेंसिंग व्हीकल होते हैं छोटे छोटे, आप लोगों ने देखा होगा इस टाइप के, ये जो होते हैं इनमें भी ये लिथियम आयन बैटरी होती है, तो ये चीज़ आप बिल्कुल भी नहीं ले जा सकते, ना हैंड बैग में और ना ही लगेज में। देखिए ये कोई ज़रूरी नहीं है, मोबाइल फ़ोन ज़रूरी है, ज़िंदगी का एक हिस्सा है, ये चीज़ ज़रूरी नहीं है, इसीलिए इसको हटा दिया गया है। आप इसको बिल्कुल भी नहीं ले जा सकते। अगर आप इसको इसको भेजना है तो सिर्फ आप इसको लगेज में ही भेज सकते हैं, साथ में नहीं ले जा सकते हैं कि इसकी इसमें लिथियम आयन बैटरी पड़ी हुई है। और अब बात आती है, मैं आप लोगों को एक फ्री में सलाह दूंगा कि आप ज्वेलरी भी लगेज में बिल्कुल ना रखें, क्योंकि अगर लगेज चोरी हो गया तो आपकी महंगी ज्वेलरी चली जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ cartoon वाली जो दिक्कत थी वो आपकी सॉल्व हो गई होगी, आपको पता चल गया होगा कि आप cartoon ले जा सकते हैं या नहीं ले जा सकते हैं। अगर ले जाना है तो साइज़ कितना होना चाहिए, कैसा दिखना चाहिए आपका cartoon, ठीक है। उम्मीद करता हूँ इन्फॉर्मेशन या फिर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक तो कर ही दीजिए और चैनल को तो आप सब्सक्राइब कर ही रहे हैं। मिलता हूँ आपसे फ़िलहाल नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, गुड बाय, टेक।